जए हिन दोस्तों आप सभी का नए वीडियो में स्वागत है गारी में जब भी हम बैटरी को चेंज करते हैं तब गारी में क्या हमें ज़्यादा एज की बैटरी डालनी चाहिए या नहीं और गाड़ी में जब हम बैटरी जादा एज की डाल देते हैं तो उसके फाइदे और नुपसान क्या है और जब गाड़ी में हम कम एज के बैटरी डालते हैं तब गाड़ी में क्या नुपसान होता है और कब और कितना एज किसी गाड़ी के बैटरी में हम बढ़ा सकते हैं त का मतलब होता है ampere hour, ampere मतलब current का value हो गया और hour का मतलब हो गया समय और कितना समय एक घंटे का समय तो अगर किसी बैटरी में लिखा है 100 AH तो इसका मतलब है कि वो बैटरी 100 ampere की current एक घंटे तक देगी या वही बैटरी आपकी 50 ampere की current दो घंटे तक देगी अब दूसरा point यह आ लेकिन उन डिवाइसेस और एससरीज को जाधा देर तक पावर दे पाएंगे, मतलब उनको जाधा देर तक और रख पाएंगे, तो अगर किसी गारी में कमपणी फिटेट 35Ah की बैटरी आई है, तो उस गारी में जितने भी सिस्टम डिवाइसेस और एससरीज लगी हुई हैं वो सारे मिलके maximum 35 A का current एक घंटे तक खीचेंगे लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि सारे accessories हर समय नहीं चलते हैं और गारी का self सबसे ज़्यादा बैटरी से current खिचता है और गारी को एक बार स्टार्ट करने के बाद में हमारा battery circuit से out हो जाता है तो आप किसी भी गारी में plus 10 AH तक बैटरी का power बढ़ा सकते हैं और इसका फाइदा ये है कि गारी को आप जब भी start करेंगे उस समय आपको self का problem नहीं आएगा बैटरी old होने के बाद भी और बैटरी का life बढ़ जाता है on an average 2-3 साल क्योंकि बैटरी old होने के बाद भी बैटरी के पास में extra energy capacity बची रहती है तो अगर आपकी गारी में company fitted जितने भी AH की बैटरी आई थी उससे आप plus 10 AH तक बैटरी का power बढ़ा सकते हैं मतलब 35 AH की जगे पर 45 AH लगा सकते हैं 55 AH की जगे पर 65 AH लगा सकते हैं कि इसमें एक limitation होता है और तीसरा point उसी पर है कि ज़्यादा एज होने के नुकसान क्या होते हैं तो देखें नुकसान तभी होगा जब आप limit से ज़्यादा एज की बैटरी डाल देंगे मतलब कि 35 AH की जगे पर 55 AH और 55 AH की जगे पर 75 AH और सीधे आपका नुकसान अल्टरनेटर को होता है चार्जिंग के टाइम पे अल्टरनेटर पे ओवर्लोड पड़ेगा और जब गाड़ी running condition पे होती है तो उस टाइम पे ज़्यादा एज होने से आपकी अल्टरनेटर के diode circuit और diode damage हो सकते हाला कि इसको एक limit से बढ़ाने से कोई भी नुकसान नहीं होता है और आप जब भी गाड़ी में बैटरी चेंज करने जाएंगे ज़्यादा तर सौप वाले आपको recommend करते हैं ज़्यादा एज की बैटरी डालने के लिए लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ प्लस टेन एस तक बढ़ाना है उसके पीछे का कारण यहीं होता है अब चौथा पॉ जल्दी डैमेज हो जाएगा over discharge होने के कारण तो आपकी गाड़ी में जितने भी एज की बैटरी recommended है उतनी एज की बैटरी आपको डालनी ही है उससे कम एज की बैटरी नहीं डालनी है और हाला कि आप उसमें प्लस टेन एस तक बढ़ा सकते हैं कोई नुकसान नहीं होगा ग आपको गाड़ी में कभी भी स्टार्टिंग का प्रॉबलम नहीं आएगा और मैंने अल्रेड़ी एसिट सेल वर्सेस ड्राइसल पर वीडियो अपलोड किया हुआ है उस वीडियो को आप जाके जरूर चेक आउट करिए उसका लिंक ऊपर आपको आई बटन और वीडियो के देस्क्रिप्शन में है तो फ्रेंड्स अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को सेयर करिए क्योंकि यहाँ आपको आपको आटोमोटीव रिपेर मेंटेनेंस और टिकनलोजी से जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है तो चलिए फिर मिलेंगे नए वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत झाल